जी असलाम लेकुम मुझे एक्चली पिछले चन्द दुनों से कुछ messages रिसीव हो रहे थे WhatsApp पे Allman fraud के मुतालिक और specifically Fiverr के मुतालिक Noon के account को लेके Amazon के account को लेके और unfortunately different लोग हैं जो को इस ट्रैप में आगे अपने कुछ पैसे उन लोगों को दे चुके हैं जो के तो I thought that इसके बारे में एक वीडियो मैं बनाके सबको इनफर्मेशन दूँ नून के मुतालिक भी है Amazon के भी है और Fiverr के मुतालिक भी है In fact, इसमें इसका method जो लोगों ने adapt किया हुआ है कि आपके WhatsApp के नंबर पे आपको एक message रसीव होता है जिसमें आपको नून का या Amazon का एक link बेजा जाता है और उसके साथ एक referral code या limitation code उसके साथ दिया होता है कि जिसके थुरू आप उस fake website पर जाके आप अपना account create करते हैं उसमें कुछ आपको Amazon की और नून की product जो है वो मज़र आती है और उसके बाद आपको एक या दो order आते हैं आप उनकी payment करते हैं और after three days वो payment including your profit margin आप अपने account में से withdraw कर वा लेते हैं यह एक simple process है और मगर इसमें problem यह है कि एक या दो order process करने के बाद जब आपकी amount की frequency change होती है और यह lower amount to higher amount होती है that suppose आपका first order जो है वो 50 dollar का जाया है second order आपका hundred का जाएगा third order आपका two hundred dollars का जाएगा तो वो उस state पर जाके आप permit कर देते हैं मगर पिर पैसे आप उसमें से withdraw नहीं करवा सकते हैं आपकर आप तक इंबसरी वर्टसप पर होता है उसमें भी physical office नहीं है किसी landline number पर आपकी बात नहीं हो रही होती है so that is the reason वो पैसे आपको return नहीं होते है ऐसा काफ़ से लोगों के साथ हो चुका है इन दोनों accounts के उपर भी फाइवर के उपर भी I thought कि इस चीज़ को हम discuss करें और उसके साथ साथ फाइवर को लेके भी मेरे पास एक student आया यहां पर उसने का के एक client मुझे मिला USA का फाइवर के फाइवर के फाइवर मिला और उसको कुछ PDF करने थी वर्ड के अंदर और इस चोटे से टास्क है 1100 गागर उसने उस बच्चे को बोले कि मैं आपको pay करूंगा चोटा बचा था उसको इतनी understanding नहीं हुई तो उससे पहले आप एक काम करेंगे जो 2002 जो हैं यह मैं आपको एकाउंट दे रहा हूँ आप उसमें transfer करें ताकि हम आप यह registration को complete करें 2002 उसके ट्रास्पर किये और उसके बाद वो टास्क उसके ने complete किया पिर जब वो टास्क उसके वापस बेजा उसके अप्रिसेशन दी गई और उसके साथ यह कहा गया कि everything is fine अब हमने जो है यह 1100 डालर जो है अपने इस bank account से आप में जो इकाउंट दिया है उसमें हमने transfer कर दी है तो आप उसको चेक करें आप उसके साथ होने एक fake screenshot भी भी बेग दिया जिसमें बैंकी transaction की हुई थी उसमें उस बच्चे का इकाउंट नंबर मेंचन था और after party उताद या पैसे transfer नहीं हुए तो उसने जब रापता किया client के साथ client ने आगे किसी सेक्टरी पर राफर कर दिया और फिर उसने कहा कि हाँ जी यहां से आपका वी process complete नहीं हुआ यह इमाउट विड्ड़ा करने के लिए आपको 50 डालर उसी एकाउंट गंदर मजीद भेजने होंगे और उसके बाद यह 1100 डालर आप एकाउंट में transfer हो जाएंगे जो कि एक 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 एकशुआट ज़या है तो आजे चलते हम अपने कंपूटर के स्क्रेशन की तरफ अब इस तरह के फिरवाद में नारमली आपको आपके मुबायल पे दुर्व वैट्सअप पर SMS एक लिंक प्रेजा जा रहा है कि जिसमें ये कहा जा रहा है कि invitation code है noon का आप इसको accept करें उसके बाद आपका account create हो जाएगा जो के नारमने Gmail ID से आपका account create होता है और उसके बाद आपके पास कोई इस तरह से dashboard आजाएगा इसमें आप ये देखें कि यहां पर हमारे पास लिखा हुआ है इड़ नून इड़ नून ड़ शॉप यह हमारे पास यह इसका landing page आ गया इसमें अब confusion यह create हो जाती है कि यहां पर noon भी लिखा हुआ है उसके बाद प्रोड़क्स भी यहां दी हुई है साथ में noon express भी लिखा हुआ है उसके साथ अगर आप देखें my account को click करें तो आपके पास कुछ इस तरह का dashboard open हो रहा है तो यह absolutely fake है जिस पे किसी किसम की product आपको buy करने की जरूरत नहीं होती और actual अगर हम देखें कि जो noon की website है एक्चल noon की website हमारे पास यह है जो noon का dashboard हमारे पास है वो noon का dashboard हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा होता है अब यहां पे यह बताना जरूरी है कि जतनी भी market places काम कर रही है उसमें से कोई भी market place का working pattern इसा नहीं होता कि जहां पे आपको invitation code के थ्रू कहा जाए कि आप account open करें और उसके बाद आपको यह कहा जाए कि अब आप यहां पे आके product जो है आपको orders आएंगे और उन order को आप accept करें उसकी आप payment करें और उसके बाद जब आप एक दो payments कर लेते हैं आप उसका refund भी मिलता है मगर वो gradually amount increase होती जाती है जब आप five hundred dollar one thousand dollar के range में पहुंच जाते हैं तो उसके बाद फिर आप उसको withdraw नहीं करवा सकते हैं so remember के जो invitation code है वो एक unknown number से आता है जिस जिसके तुरू फून प्याब की बातचीर भी नहीं हो रही होती तो यह हमारे पास एक fraud है जो के आजकर इन है और different countries के अंदर बैठे लोग even के पाकिस्तान में बैठे हैं सूदिया में हैं UAE में हैं एजिप्ट में हैं वो इस invitation code के through trap में आ जाते हैं इस site को open करके इसके तुरू उनको order receive होना शुरू होते हैं और वो साथ के साथ उसको accept करके उसकी payment कर देते हैं तो इससे please avoid करें हाँ जी तो यह आपने देखा actually unfortunately हम लालच के शिकार होके और इस तरह के trap में आ जाते हैं तो जिसकी वज़ा से पैसे earn करने की वज़ाए हम पैसे waste करते हैं अब इसमें दो तीन चीज़े हैं जो मैं आपको advice करना चाहूंगा उसमें सबसे पहली बात तो यह है कि किसी भी ऐसी website online link facebook किसी भी ऐसे channel पर आप ना जाएं कि जिसमें आपको payment का कहा जाएं कि सबसे पहले आप हमें payment करें उसमें फिर आपकी restriction होगी आपकी product हम लेंगे x y z as aci कोई भी बात की जाएं कि जिसके अंदर payment का आपको कहा जाए make sure आपने उसमें किसी किसी किसम की payment नहीं करनी particularly आपकी जो market places हैं कोई भी marketplace ऐसी नहीं है कि जो आपको यह कहें कि आप हमें payment करें हम order process करेंगे उसके बाद आप अपनी payment withdraw कर वा लीजेगा ऐसा नहीं है market place का बकाइदा एक proper mechanism होता है जिसमें आप अगर अपना business करना चाहें उसमें आप अपना business करते हैं आप product को physically ले रहे होते हैं उसके बाद आप उसको sale कर रहे होते हैं उसमें fraud के किसी किसमें कोई chances नहीं होते हैं this is number one number second अगर हम fiverr की बात करें different groups की बात करें वो चाहे what's up group है fiverr के थुरू client आपको invite करता है कि आप telegram पे आ जाएं तो make sure के in case first of all आप fiverr पे रहें in case अगर आपकी understanding किसी किसी किसम की develop हो गई है और आप एक different channel पे चले गए हैं तो make sure किसी किसी किसम की आपने उनको payment नहीं करनी अब इसमें एक चीज़ आप जहन में वोता है जहां पे cash involved हो जहां पे पैसे involved हो या जहाँ पे किसी भी किसे कि कोई material चीज involved हो गिसी किसी नहींदे हो आपका time based कि हम इसक來इ अंगी इस तरह का fraud नहीं कह सकते मगर fraud हमेशा वहाँ पे involve होगा जहाँ पे आप किसी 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 किसम की payment करेंगे तो इसमें मेरे ड्वाइज आप सब लोगों के लिए यही है कि आप मार्केट प्लेस पे काम कर रहे हैं आप आनलाइन काम कर रहे हैं उसके अंदर किसी किसम की पेमिंट का आपको कहा जाए आपने किसी किसम की पेमिंट नहीं करनी end of the day you might end up with wastage of your time मगर आप पेमिंट से आवाइड करेंगे तो आप किसी किसम का फराड का शिकार नहीं हो गया तैंक यू वेरी मच्छ टेक कियर आफ यूरसेल्फ अंटिल नेक्स्ट वीडियो अलाफिस